हेलो बच्चों, very good morning to all of you. मैं विकास फ्रॉम Target. तो चलिए आज हम लोग क्लास टेन के Quadratic Equation को कंटिन्यू करेंगे। क्लास टेन में Quadratic Equation में आपने अभी तक देखा था कि हम लोगों ने इसके बारे में एक क्लास कर लिया है, हमारा इंट्रोडक्शन क्लास हो चुका था, बट उसमें कुछ रिमेनिंग हमारा बच गया था। तो उसमें हमारा nature of roots, nature of roots आप देखेंगे पिछले वीडियो में, तो नेचर ऑफ रूट्स पर हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। हमने बहुत सारे बातों पर डिस्कस किया था, Quadratic Equation क्या है, क्वाड क्या वर्ड है, लैटिन वर्ड कहाँ से आया था, ये सब मैंने डिस्कस किया था। हमने इसके रूट्स के बारे में डिस्कस किया था, है ना, ये इनके रूट्स क्या होते हैं, इनके इक्वेशंस कैसे फॉर्म किए जाते हैं, ये सब हम लोग डिस्कस किया था। आज जो हम लोग उसके रिमेनिंग पार्ट था उस पर डिस्कस करने से पहले मैं आपसे एक इक्वेशन को लेकर फिर से आपके साथ एक बार डिस्कस करने जा रहा हूँ। देखिए हमने पढ़ा है तीन मेथड, हमने I think पढ़ लिया था, है ना। पहला मेथड हमने क्या पढ़ा था बताइए, बाई फैक्टराइजेशन मेथड। तो देखिए पहला हमने पढ़ा था बाई फैक्टराइजेशन मेथड। तो एक इक्वेशन लेकर हम लोग तीनों मेथड को फिर से डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग नेचुरल रूट्स को देख लेंगे। तो देखिए बाई फैक्टराइजेशन मेथड से जैसे मान लीजिए हमारे पास एक इक्वेशन है x square minus three x minus ten equal to zero. वैसे तो बाई फैक्टराइजेशन मेथड से आप लोग बहुत कुछ वाकिफ होंगे, है ना। इस मेथड के बारे में आपने पहले भी पढ़ा है, इसलिए आप जानते होंगे इसमें। तो इसमें हम लोग सबसे पहले इसको इंटू कर लेते हैं। हमारे पास क्या हो गया, ten x square. Ten x को हम लोग इस तरह से ब्रेक करेंगे, टेन एक्स स्क्वायर को इस तरह से हम लोग ब्रेक करने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास थ्री एक्स आ जाए प्लस या माइनस करके। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ना इजीली फाइव एक्स और टू एक्स के टर्म में। देखिए मल्टीप्लाई करिए, five x into two x हो गया ten x square. Five x में से टू एक्स माइनस करेंगे थ्री एक्स भी आ जाएगा, बट हमें यहाँ चाहिए माइनस थ्री एक्स। तो आप क्या करेंगे, two x minus three x कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए इसको मैंने क्या किया, टू एक्स, हम लोग two x, two x minus five x, two x minus five x minus three x हमारा आ जाएगा, minus ten equal to zero. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं minus five x plus two x, इससे कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप आगे लिखिए या पीछे लिखिए। अब आप यहाँ पर कॉमन ले लीजिए, एक्स हमने कॉमन ले लिया तो हमारे पास बचा एक्स प्लस टू। यहाँ से हमने फाइव कॉमन ले लिया, एक्स प्लस टू। ये याद रखिएगा माइनस जब भी आप कॉमन लेंगे ये साइन चेंज हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। यहाँ तक आपको क्लियर है। एक्स प्लस टू फिर से हमने कॉमन ले लिया, एक्स प्लस टू, हमारे पास क्या बचा, x minus five equal to zero. X plus two आपने कॉमन लिया, यहाँ क्या बचा x, x plus two common लिया, यहाँ आपके पास बचा फाइव। अब आप बोल सकते हैं ना इधर x plus two equal to zero और x minus five equal to zero. तो यहाँ से हमने x equal to minus two and x equal to five निकाल लिया। आपने पढ़ा था पिछले वीडियो में x equal to minus two and five, ये हमारे क्या है रूट्स, इनको हम लोग क्या बोलेंगे रूट्स, ठीक है। आप इसको रूट्स बोल सकते हैं। तो इन आपने जीरोस, रूट्स और सॉल्यूशंस के बारे में पहले भी डिस्कस किया था, इसलिए चलिए उसके बारे में मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करता हूँ। तो ये हमने देखा बाय फैक्टराइजेशन मेथड से इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। इसी इक्वेशन को फिर से हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं, बस मेथड हम लोग चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए उस मेथड को देख लेते हैं।
देखिए सेकेंड मेथड है हमारे पास by completing by completing the square method. ठीक है, ये मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा। एनसीईआरटी में आपको ये मेथड पर कुछ सम्स भी आपको बनाने हैं, बाद में उस पर फिर हम लोग डिस्कस कर लेंगे। आज हमारा इंट्रोडक्शन क्लास है तो बस मैं एक एग्जांपल लेके आपको इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, तो देखिए हमारे पास इक्वेशन है, फिर से वही ले लेता हूँ मैं इक्वेशन। ये इक्वेशन हमारे पास है। यहाँ पर आपको सबसे पहला स्टेप ये देखना है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, यहाँ पर वन। तो एक्स स्क्वायर का सपोज अभी यहाँ पर टू होता या थ्री होता तो एक्स स्क्वायर का जो भी कोफिशिएंट होगा उससे आप इनको डिवाइड कर लेंगे। पहला स्टेप, यहाँ पर हमारा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, वन है, तो हमने वन से डिवाइड किया, मतलब पहला स्टेप पहला स्टेप हमारा स्किप हो गया। ठीक है, पहला स्टेप हमने नहीं किया। सेकेंड स्टेप में आप क्या करेंगे, तो आपने पहला स्टेप समझ लिया, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होगा that is यहाँ पर अगर कुछ भी होता है जैसे टू थ्री फाइव, तो आपको तीनों को फाइव से डिवाइड करना पड़ता है। यहाँ तक क्लियर है। सेकेंड स्टेप में देखिए, सेकेंड स्टेप में आप करेंगे x square minus three x और ये टेन, यहाँ जो सी है मतलब ए बी एंड सी जो सी है उस सी को आप राइट हैंड साइड भेज दीजिए। ये हो गया हमारा सेकेंड स्टेप। थर्ड स्टेप में आप क्या करेंगे ना, यहाँ पर आपको मालूम है कि एक्स स्क्वायर के साथ जो रहता है वो ए है, एक्स के साथ जो कोफिशिएंट है वो बी कहलाता हमारा, और ये हमारा सी है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा सिर्फ बी पर, जो बी है उसको बी बाई टू कर लीजिए। बी बाई टू क्यों करना है ये मैं आपको फिर से बताऊंगा। देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया, x square minus three x, यहाँ हम कर लेंगे b by two, that is three by two का स्क्वायर। तो थ्री बाई टू का स्क्वायर को मैंने इसमें एक बार ऐड किया, ऐड करेंगे तो सब्ट्रैक्ट भी करेंगे, अदरवाइज हमारा इक्वेशन क्या होगा, डिसबैलेंस हो जाएगा। तो इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए हमने जिस नंबर से इसको ऐड किया उसी नंबर से इसको मैंने सब्ट्रैक्ट भी कर लिया। क्लियर है यहाँ तक? हमने ऐड किया और सब्ट्रैक्ट भी किया, क्यों किया ये मैं आपको बता रहा हूँ, इक्वल टू टेन। तो यहाँ तक आपने समझ लिया, first step, second step and third step. अब बहुत ईजी है। देखिए यहाँ पर ये चीज़ मैंने क्यों किया, क्योंकि हमें यहाँ से यहाँ तक किसी ना किसी के फॉर्म में चाहिए, चाहे ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में चाहिए या फिर ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में चाहिए। और आप जानते हैं a square plus b square minus two a b, अगर इसको अगर हम लोग ब्रेक करते हैं तो, और अगर इसको ब्रेक करते हैं तो a square plus b square plus two a b. तो यहाँ आप देख पा रहे हैं हमारे पास a square minus two a b plus b square. अब आप बोलेंगे ए स्क्वायर तो ठीक है, बी स्क्वायर तो ठीक है, यहाँ पर आपको टू ए बी नहीं सो रहा होगा ना, तो देखिए इसको टू ए बी के फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं। कैसे, यहाँ आपके पास ए क्या है अभी, ए कितना है एक्स, बी कितना है हमारे पास बोलिए थ्री बाई टू, तो हो गया ना ए माइनस बी का होल स्क्वायर। करके आप देख लीजिए a square b square and two a b. तो टू ए बी जब हम लोग करेंगे तो देखिए two into a into b, देखिए टू टू कैंसिल आ गया ना हमारा थ्री एक्स। क्लियर है, a square plus b square and minus two a b करने से ये आपका थ्री एक्स आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक आपको क्लियर है।
अब यह है कि इस तरह से हमने स्क्वायर के फॉर्म में क्यों कन्वर्ट किया, क्योंकि हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, कंप्लीटिंग द स्क्वायर। तो यहाँ एक कंप्लीट स्क्वायर हो चुका है, बाकी आपके पास जो भी बचता है उसको आप राइट हैंड साइड में भेज दीजिए। तो यहाँ हमें स्क्वायर के फॉर्म में चाहिए था, दैट्स वाई हमने इस तरह से इसको इसमें प्लस भी किया और माइनस भी किया। अब हमारे पास यहाँ देखिए टेन, ये आपका उस तरफ चल जाएगा तो कितना हो जाएगा नाइन बाई फोर। इसका आप एलसीएम ले लीजिए, forty plus nine by four, ये आपका हो गया ना फोर्टी नाइन बाई फोर। तो यहाँ तक क्लियर है आपको, इसको आप ड्रॉप कर लीजिएगा। तो हमें हमें अभी तक क्या मिल गया बताइए, x minus three by two का square equal to forty nine by four. दोनों साइड हम लोग स्क्वायर रूट कर देते हैं। स्क्वायर रूट क्यों कर रहे हैं, ताकि ताकि ये स्क्वायर हट जाए। तो देखिए अगर मैंने स्क्वायर रूट कर दिया तो यहाँ क्या हो गया, x minus three by two, और अगर हमने यहाँ स्क्वायर रूट कर दिया तो क्या हो जाएगा, फोर्टी नाइन बाई फोर। ये क्लियर है? या फिर आप यहाँ भी दिखा सकते हैं इस तरह से कि हमने दोनों साइड क्या कर दिया, स्क्वायर रूट कर दिया। इसको आप ड्रॉप कर लीजिएगा। अब देखिए स्क्वायर रूट करने से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा x minus three by two, and ये क्या बचेगा plus minus seven by two. ये आपको पता है रूट से हटता है तो प्लस माइनस हम लोग लिखते हैं, why, because plus seven by two का स्क्वायर करेंगे तो भी यही आएगा, माइनस सेवन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो भी फोर्टी नाइन बाई फोर प्लस में ही आएगा। अब इसको एक बार आप प्लस के साथ ले लीजिए, एक बार माइनस के साथ ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए एक बार हमने इसको प्लस के साथ ले लिया और एक बार माइनस के साथ, ठीक है, एक बार मैंने प्लस के साथ ले लिया, एक बार माइनस के साथ। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा बताइए, seven by two plus three by two हो गया ना, ten by two that is five, है ना। पहला आंसर हमें आपने जब पिछले इस मेथड अगले मेथड से जब आपने बनाया था उसमें भी एक्स इक्वल टू फाइव आया था। अब इस मेथड से इस तरीके से देख लीजिए, इसमें यहाँ क्या हो जाएगा minus seven by two plus three by two, ये कितना हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा ना आपका minus four, x equal to minus two. तो हो गया हमारा आंसर, यानी रूट्स हमने निकाल लिया फाइव एंड माइनस टू। तो ये मेथड आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड को और एक तरीका से भी हम बना सकते हैं, बट आज इंट्रोडक्शन क्लास है इसलिए मैं आपको इतना ही बता रहा हूँ। इसके बाद फिर से जब हम लोग इस एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे, एक्सरसाइज में जब डिस्कस करेंगे तो मैं फिर से इसको आपको डिटेल में फिर से समझा दूंगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार देख लीजिए, पहले आपने क्या किया, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है ए, उससे आपको डिवाइड करना था, बट यहाँ पर वन था, दैट्स वाई हमने डिवाइड नहीं किया। सेकेंड स्टेप में आपको सी को राइट हैंड साइड भेजना है, और थर्ड स्टेप में आपको जो बी है, सिर्फ याद रखिएगा जो बी है, बी बाई टू का स्क्वायर को आप प्लस करिए एंड माइनस करिए, जस्ट बी बाई टू का स्क्वायर को प्लस एंड माइनस, बस इतना ही याद रखना है। बी बाई टू का स्क्वायर को प्लस करना है एक बार और माइनस करना है। क्यों करना है, क्योंकि हमें कंप्लीट स्क्वायर चाहिए था। आई थिंक ये क्लियर है आपको। बस ये दो तीन लाइन अगर आपने समझ लिया आपका बाकी तो कैलकुलेशन है। चलिए हम लोग फिर थर्ड स्टेप पर चलते हैं, मतलब थर्ड मेथड पर चलते हैं। तीसरा मेथड मैंने आपको क्या बताया था कि by applying the quadratic formula, बस क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का हम लोग अप्लाई कर देंगे, वो सबसे ईजी मेथड है। उसमें सिर्फ आपको फॉर्मूला अप्लाई करना और कुछ भी नहीं करना है।
तो देखिए थर्ड हमारे पास क्या था, by using quadratic formula. By using quadratic formula, formula मैंने आपको क्या बताया था, पहले हम लोग डी निकाल लेते हैं, b square minus four a c. B कितना आपके पास, एक्स का, एक्स का जो कोफिशिएंट that is b, b कितना हमारे पास माइनस थ्री का स्क्वायर, फोर ए कितना हमारे पास, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए होता है ना वन, और सी कितना हमारे पास माइनस टेन। ये ध्यान दीजिएगा, माइनस मत छोड़ दीजिएगा, माइनस टेन। ये आपका हो गया नाइन, यहाँ हो जाएगा फोर्टी, हो गया ना फोर्टी नाइन। ये हमारा कितना आया फोर्टी नाइन। तो जी डी जब फोर्टी नाइन आ गया तो इसमें हम लोग जस्ट फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। फॉर्मूला आपने क्या पढ़ा था, x equal to minus b plus minus root over d by two a. देखिए माइनस बी, बी कितना हमारे पास minus three plus minus root over d कितना हमारे पास forty nine by two a, a कितना हमारे पास, देखिए यहाँ पर ए कितना हमारे पास one, that is two into one. अब जस्ट आपको सिर्फ कैलकुलेशन करना है, इसमें भी आप एक बार प्लस में ले लीजिए, एक बार माइनस में ले लीजिए, that is three plus seven by two, और एक बार हम लोग क्या लेंगे three minus seven by two, three plus seven ten by two that is five, and ये आपका हो गया माइनस टू। देखिए इसके पहले जब हम लोगों ने बनाया था तब भी माइनस टू एंड फाइव आया था, इस कंडीशन में भी माइनस टू एंड फाइव आया। तो हम लोगों ने तीनों मेथड्स को समझ लिया है। अब चलते हैं हम लोग नेचर ऑफ रूट्स के बारे में, ठीक है, कि हम लोग नेचर ऑफ रूट्स क्या थे। देखिए इसके बाद हमारे पास है nature of roots. Nature of roots में करना क्या है आपको, मान लीजिए हमारे पास एक इक्वेशन है x square minus three x minus ten equal to zero. यहाँ जब हम लोग डी निकालते हैं, ठीक है, अगर हमने इसमें डी निकाला और डी, अगर फर्स्ट कंडीशन देखिए, कंडीशन नंबर वन, अगर डी हमारा ग्रेटर देन जीरो आया था, जैसे इस कंडीशन में कितना आया था हमारे पास डी फोर्टी नाइन ना, which is greater than zero. अगर डी ग्रेटर देन जीरो हो तो हमारे पास दो टू डिस्टिंक्ट रूट आते हैं, two distinct roots. Two distinct roots बोलने का मतलब है कि आपने जैसे इसमें टू डिस्टिंक्ट रूट क्या क्या मिला था आपको, फाइव और माइनस टू, ये दोनों रूट्स अलग हैं एक दूसरे से, तो टू डिस्टिंक्ट रूट इस तरह से आपको ऑब्टेन होंगे। अगर सेकंड कंडीशन में देखिए, अगर हमारा डी इक्वल टू जीरो हो जाए तो क्या होंगे ना, ये रूट्स क्या होंगे आपस में, इनका जो आंसर आया मतलब जो रूट्स होंगे वो आपस में इक्वल होंगे। यहाँ फाइव तो यहाँ भी फाइव होगा, ठीक है, यहाँ टू माइनस टू तो यहाँ भी माइनस टू होगा, इस तरह से। तो डी इक्वल टू जीरो में क्या लिखेंगे हम लोग, बताइए, टू इक्वल रूट्स। समझ गए, टू इक्वल रूट्स का मतलब कि दोनों जो रूट्स होंगे हमारे इक्वल होंगे। एंड थर्ड कंडीशन क्या होगा, अगर डी लेस देन जीरो हो जाए, क्या हो जाए, d less than zero. Suppose अगर आपने इसमें डी निकाला, डी माइनस फाइव आ जाए, माइनस सिक्स आ जाए, तो उस कंडीशन में नो, नो रियल रूट, और आपको उस मैथ को नहीं करना है।
No real roots. तो यहाँ तक आपको क्लियर है कि अगर हम लोग सबसे पहले किसी भी इक्वेशन को बनाने से पहले हमेशा डी चेक करिए, अगर हमारा डी पॉजिटिव है या डी जीरो है तो उस कंडीशन में उस इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज वो इक्वेशन सॉल्व नहीं होगा। तो यहाँ तक आई थिंक आज हम लोगों ने इंट्रोडक्शन क्लास कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं 4.1 एक्सरसाइज के साथ आपके साथ फिर से आऊँगा। तब के लिए, तब तक के लिए thank you and good bye.